हाय गाइस, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ एक नई अपडेट, एक नई physics related video James Webb space telescope के बारे में। आप सबको पता होगा ये टेलीस्कोप जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2021 को सात बज के बीस मिनट पे लॉन्च किया गया था फ्रेंच गाना से। इस लोकेशन से क्यों लॉन्च किया गया था इसके बारे में कुछ जानकारी दूंगा, इसका मेन मोटो क्या है, इस प्रोजेक्ट में कौन-कौन सी एजेंसीज ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, ये सारी अपडेट्स आपको इस वीडियो में मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंच गाना से ही क्यों स्टार्ट किया गया, इसको लॉन्च किया गया, उसका मेन मकसद ये था क्योंकि ये जो लोकेशन है ये अर्थ के इक्वेटर के नज़दीक है। अर्थ के इक्वेटर के नज़दीक होने के कारण इसको एक एडिशनल पुश मिलता है इस रॉकेट को, because at the near of equator जो अर्थ का सरफेस है वो 1670 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से घूम रहा। इतनी फास्ट रोटेशन होने के कारण जो रॉकेट्स हैं वो प्रेफरेबल किए जाते हैं कि वो इक्वेटर के सरफेस के नज़दीक से लॉन्च किए जाएं। दूसरी बात, किस किस एजेंसीज ने बनाया है, नो डाउट कि nasa का कंट्रीब्यूशन इसमें अहम रहता है। उसके साथ साथ यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसीज ने मिलके इस प्रोजेक्ट को अंजाम दिया है, इसको अपना मुमकिन बनाया है। थर्ड, जो सबसे मेन मोटो है कि इस प्रोजेक्ट को बनाया ही क्यों गया, इस प्रोजेक्ट को इसलिए बनाया गया है, इस टेलीस्कोप का जो मेन काम रहेगा वो ये रहेगा कि अर्ली यूनिवर्स के बारे में जानकारी इकट्ठी करना, कि जो अर्ली यूनिवर्स था उसमें जो फर्स्ट गैलेक्सीज फॉर्म हुई थी वो किस तरह से असेंबल हुई, वहाँ से जो लाइट रेडिएशंस आ रही हैं उनको असेस करना, उनकी स्टडी करना और जो अर्ली यूनिवर्स है उसके बर्थ के बारे में पता करना, जो कि एस्ट्रोनॉमर्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा इन फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए। दूसरी इन्फॉर्मेशन ये टेलीस्कोप हमें बताएगा कि जो हमारे पास डस्ट क्लाउड्स होते हैं उनमें से देख के ये बताएगा कि जो प्लैनेट्स, प्लेनेटरी सिस्टम का फॉर्मेशन हुआ है, जो स्टार्स का फॉर्मेशन हुआ है, वो कैसे हुआ होगा। थर्ड, ये हमारे solar system को भी एनालाइज करेगा, हमारे solar system के एटमॉस्फेयर को भी देखेगा। उसके साथ साथ नियर बाय जो प्लेनेटरी सिस्टम है, हमारे solar system के अलावा जो हमारे स्टार्स हैं उनके चारों तरफ घूमने वाले प्लैनेट्स हैं, जो प्लेनेटरी सिस्टम है उनकी स्टडी करेगा, राइट। फोर्थ जो पॉइंट इसमें बैठता है वो ये है कि ये हमारे सन की भी स्टडी करेगा। ये सन के इतने नज़दीक तक जा सकता है, we can say that it is nearly 1 million miles away from the surface of earth. उस ऑर्बिट में जाके ये सन के चारों तरफ रोटेशन करेगा और सन से रिलेटेड जानकारी इसको इकट्ठी करेगा। लास्ट पॉइंट आपको इस बारे में बताना चाहूँगा कि इस रॉकेट से, इस स्पेस क्राफ्ट से एक जो टेलीस्कोप के साथ एक जुड़ी हुई इन्फॉर्म-, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि इसके साथ एक सनशील्ड है। सनशील्ड इतनी बड़ी है कि जितना एक टेनिस कोर्ट का साइज़ होता है। काम क्या है इस सनशील्ड का? सनशील्ड का काम रहेगा कि सन से आने वाली हीट को ब्लॉक करना, so that it create a temperature difference on the colder side and the hotter side. कितना टेम्परेचर डिफरेंस ये बनाता है सुन के हैरानी होगी, it is nearly 315 degree Celsius और एन अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी सिक्स हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट। ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस है। इसका काम क्या है, ये क्यों लगाई गई है? सो दैट कि जो टेलीस्कोप के अंदर बड़े सेंसिटिव इक्विपमेंट्स हैं वो अपना नॉर्मल फंक्शन करते रहें, जो टेम्परेचर के कारण उन पे कोई असर ना हो। ये थी एक छोटा सा ब्यौरा, छोटी सी brief information James Webb space telescope के बारे में। इन फ्यूचर आपके लिए इसी तरह के अपडेट्स लेते आएंगे। Till then stay tuned, bye bye.